किसी के सामने बेवकूफ दिखने से कैसे बचें कई बार हम बाचीत करते करते हम भोल जाते हैं कि कौन सी बाते हैं जो हमें एक बेवकूफ की तरह परदर्सित कर सकती है इसी कारण हम जब भी कुछ बोलते हैं तो हमें इस बात का पूरा ध्यान रखना चाहिए कि कहीं ये बात हमें एक बेवकूफ की तरह है तो नहीं दिखाएगी हमारी तीसरी तक्निक आपको यही शिखाएगी कि कैसे आप बेवकूफी भरी बाते करने से खुद को बचा सकते इस तक्निक में बस एक छोटी सी बात है जो आपको ध्यान में रखनी है और वो ये है कि जब आप किसी विक्ति से मिलें तो ऐसे वाक्यों का इस्तिमाल ना करें जो बेहत इस्तिमाल किये जाते हैं इन वाक्यों को बार बार इस्तिमाल किये जाने पर आप एक ऐसे विक्ति के तोर पर उभर आएंगे जैसे सोचने का सहयम नहीं है और सामने वाले वेक्ति आपको बेवकूफ समझने लगेगा खुदको बेवकूफी करने से बचाने के बाद अब बारी है खुदको एक प्रेडा दायक वक्ता की तरह परदर्सित करने की हमारी अगली टकनीक आपको ये सिखाएगी कि कैसे आप एक प्रेडा दायक वक्ता की तरह तकनीकों का इस्तिमाल करके खुद को एक बहतरीन वक्त के तोर पर दर्सित कर सकते हैं इसके लिए आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप कोई बात कहें तो उस बात का संदर्ब सबसे मिलता जुलता होना चाहिए वो बात एक बुद्धी मत्ता पूर बात होनी चाहिए जिसमें थोड़ी लाय और यदि महौल अच्छा हो तो बाद में थोड़ा मजा की अंदाज भी लाया जा सकता है इस तकनीक के साथ आप अपनी बात को उतनी ही आसानी से लोगों के दिमाग तक पहुचा सकते हैं जैसे एक प्रेणा दायक वक्ता अपने सुरोताओं तक अपनी बात पहुचाता है बेकूफी भरी एक और बड़ी गलती है जो अक्सर लोग करते हैं वो यह कि अक्सर लोग सब्दों के जाल में फस जाते हैं वो कई बार सामने वाले व्यक्ति को नाराज ना करने के लिए सब्दों के साथ हेरा फेरी करने की कोशिस करते हैं जो अपने आप में बेहत गलत निरा है बेवकूफी करने से बचने के लिए आपको हमेशा जो सब्द आपके दिमाग में होते हैं उन्हें कहने के छमता रखनी चाहिए ऐसे वक्ति भले ही एक बार के लिए अकडू नजर आएंगे लेकिन धीरे धीरे लोग ये समझ जाएंगे कि वास्तों में आप अपनी जगाए पर सही हैं इस तकनीक से आप अपनी जीवन की कई साधी गैर समझ्याओं से बच सकते हैं इसके बाद बेवकूफी वाली हरकत जो अकसर थोड़ी मजाकिया वाले लोग करते हैं कई बार हमें सामने वाले वेक्ति के बारे में कुछ ऐसा पता चलता है जो हमारी नजर में काफी मजाकिया होता है अब कई लोग यहाँ पर गलती करते हैं कि वो इस बात पर उस वेक्ति का मजाक उड़ाने लगते हैं लेकिन हमारी इस तकनीक के अनुसार आपको कभी भी किसी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए आपको बहुत भारी पड़ सकता है इसे के साथ समरी यहीं समाफ्त होती है मिलते हैं अगले सीरीज में तब तक के लिए धन्यवाद